हलो दोस्तों आप सब कैसे हैं आज सिखाने जा रही हूँ एक और निव डिजाइन का बलाउज ये देखें बहुत सुन्दर बना हुआ है इसकी फिटिंग भी बहुत सुन्दर आई हुई है मेरी वीडियो परसंद आए तो लाइक करें सब्सक्राइब करें जादा जादा वीडियो सेर करें बैल आइकन को जरूर दबाएं ताकि मेरी वीडियो की नौटिविकेशन आप तक पहुंच सके चलिए वीडियो के स्टार्ट कर लेते हैं बलाउज बनाने के लिए मैंने ये इस्तेमाल करूंगी ये इस तरीके से आपको फिंदे डाल लेने हैं यहां पर फिंदे में पिंग कलर के आठ डालूंगी एक, दो, तीन, चार आठ फिंदे हो गए अब देखें अब इस वाले कलर से 16 फिंदे डालूंगी ग्रीन कलर से तो फिंदे तरीका सेम है फिंदे डालने का इस तरह से दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, यारे, बारे, तेरे, चवदे, पंद्रे, सोले, तो सोले फिंदे हमने नीचे डाल लिये हैं और आठ फिंदे, सोले उपर, आठ नीचे ये देखें इस तरह से तो आठ और सोले पच्चिस फिंदे हमने एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, यारे, बारे, सोरी, 24 फिंदे, 24 फिंदे डालने के बाद, इस तरीके से आपको बना लेना है, ये देखें, इस दो, आपको आठ, जपको बना ले, भीमेटी रहले आланे, बेहले, इस भीमें टूंइ, 5 भांच, ज इस तरू हमनों आपको करने, इसा शवड़ोmy बना स्रीके से तरेके, सम्रीके से नालने美味ाप rectangular, कार्षण पाहता है, जैह मैं कि कि दो दोस na olması दो जैं हमने उपको जये ये देखे 16 फिंदे ये बना लिए 8 फिंदे इनको भी इसी तरह से बुन लेना है ये देखे इस तरीके से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और ये देखे 8 तो 8 फिंदे हमने नीचे की साइट से बुन लिए अब देखे कोई फिंदे को में छोड़ना नहीं है और ये वाला है इस तरह से हम खीचते हुए ये देखें खीचते हुए इसको सीधा बनेंगे इसको मैंने उल्टा बिना इसको हम सीधा बनेंगे पूरी रो हमें इसी तरीके से निकाल लेनी है अब इदर से ये देखें इसको उतार लेंगे इसको ऐसे ही बनेंगे अब इन सोले फिंदों को हम बनेंगे इसको नहीं बनना है अब इसको देखें ऊपर की साइट रख लेंगे और गिरीन को हमने नीचे कर लिया है ताकि यहाँ पे जाली ना पड़े ये देखें फिर से हम सीधा बन लेंगे पूरी रो इसी तरीके से बना लेनी है ये देखें चार सलाई मैंने निकाल ली है चार सलाई हमने इदर ही को निकाल ली है ये देखें इदर फिलेन है और यहाँ पे दोनों साइट उल्टा उल्टा है आप ध्यान से देखेगा, अब हमें किस तरह से बुनना है, इस वाले फिंदे को हमें उताल लेना है, अब हम ये देखें, बैक साइड धागा करेंगे, इसको हम सीधा बुनेंगे, अब सीधी तरफ हम उल्टा उल्टा बुनेंगे, और जो उल्टा उल्टा बुना हुआ है, उस तरफ हम सीधा बुनेंगे, ये देखें, जब हम सुरुवात करेंगे, डिजाइन की मीचे की तरफ, ग्रीन कलर वाले से, तो हम उपर भी इसी तरह से बुलनेंगे, दोनों तरफ उल्टा उल्टा, सिरिफ एक बार, एक बार बीच में से हमें बापिस होना है, सोले ही बनेंगे, तो हम उपर तक बनेंगे, ये देखें, इस तरफ हम कर लेंगे, और इसको उल्टा उल्टा बनेंगे, उदर की साइट सीधा है, तो हम सीधा बनेंगे, इदर हम उल्टा उल्टा बनेंगे, ये देखें, इस तरह से, अब हम उपर तक नहीं जाएंगे, इसको उपर रखेंगे, फिर अपनी साइट कर लेंगे, और इसको इस तरह से कर लेंगे, तो मैं पूरी रोख कम्प्लीट कर लेती हूँ, फिर आपको देखाती हूँ, अब फिर से देखें, इदर अब सीधा हो गया, चास सलाहीं हमने इदर निकाल ली, अब देखें, फिर से हमने इस तरह से, जिस तरह से शुरू आप की ती, आप इदर की साइट उल्टा-उल्टा हो जाएगा, उदर की साइट सीधा-सीधा हो जाएगा, तो इसी तरह से आपको बना लेना है, आप बड़ा छोटा अपने अंसार बना सकती है, यह देखें, इसी तरह से बनाना है, तो मैं बना लेती हूं, फिर आपको दिखाती है, यह देखो, मैंने बाउडर बना लिया है, अब यह छोटा लग रहा है, जब हम इस तरह से करेंगे, तो यह पूरा आ जाएगा, इसको खीचना है, थोड़ा सा, तो यह देखें, इस तरह से करेंगे, तो यह पूरा बाउडर कम्प्लीट हो चुका है, तो अब इसको हम उतार देंगे, यह देखें, दो का एक करते हुए उतारना है, यह देखें, जो जैसा कलर है, बैसा ही हम उतारेंगे इसको, ग्रीन है, तो ग्रीन से उतारेंगे, पिंक है, तो पिंक से उतार लिया है, अब इधर मेरा सीधा साइट है, इधर देखें, उल्टा है, यह देखें, यह देखें, यह देखें, यह पता चला है, यह उल्टा है, तो अब दे किस तरह से फिंदेश औठाना है क्यों कि उपर बनाना है तो फिंदेश अचैन के और से उठाना है हर Moi हम से फिंदे उठाएंगे अगर में अरत तरह से हमhey एक उठां जाएंगे ते उठा लेती हूं पर मैं आपको बताती हूं कितने फिंदे के ये देखो ने फिंदे उठाव का में अभी हम around यहां पर 34 फिंदे और उठाने है तो यह देखें किस तरह से उठाएंगे अभी इसको हम सीधा बनेंगे दो सलाई हमारी सीधी एक तरफ से हमने फिंदे उठाए हुए हैं और सीधी तरफ से अब बनाई हो रही है यह देखें फिंदे से फिंदे को बनाते जाएंगे इसी तरह से मैं फिंदे बढ़ा लेती हूँ फिर आपको बताती हूँ कितने फिंदे हमने यहां पे बढ़ाए हुए यह देखें इधर से भी हम पूरी रो को कम्प्लीट कर लेंगे और यहां पे मैंने 84 फिंदे कर लिए यह 34 नमर का ब्लाउज बनके तैयार होगा पूरी रो इसी तरह से मैं निकाल लेती हूँ फिर आपको दिखाती है यहां पे डिजाइन पड़ेगी तो दोनों पल्लों में हम डिजाइन डारेंगे तो यह देखें एक उतार लिया इस तरह से हमने बुल लिया थोड़ा लूज बनाना है अपनी साइट दागे को करेंगे और एक फिंदे पर हम तीन फिंदे बनाएंगे इस वाले फिंदे को सिल्प कर लेंगे फिर तीन फिंदे एक फिंदे पर तीन फिंदे पूरी रो हमें इसी तरीके से नहीं निकाल लेती हूं फिर आपको दिखाती हूं पूरी रो मेंने कंप्लीट कर ली है अब इधर से देखें अब जो हमने सिलिप की आए गुआ फिन्दा है यह देखें इसको हम बाहर की तिरफ धागे को रखेंगे और ये देखें जो तीन फिंदे हैं एक फिंदे से तीन फिंदे बनाए तीनों को एक साथ बना लेंगे ये देखें ये देखें सिलिप किया है तो उन्हें उतार लिया इसको अब यहां पे देखें तीन फिंदों का एक फिंदा ये देखें पूरी रो में हमें इसी तरीके से बना लेना है जो तीन फिंदे में ने बनाए एक फिंदे से उनको एक साथ बनाना है سलिप किया हुआ फिंदे को हम सलिप करते जाएंगे यह देख 보내 पूरी रो इसी तरह से कम्प्लीट कर लेनी है तो कर लेती हूँ फिर आपको दिखा देखो इस तरह से डिजाइन बना ली है अब देखें अब ये वाला कलर हम लगाएंगे ये ये सीधी साइट से हम कलर चेंज कर लेंगे और सीधा सीधा बुनेंगे इस तरह से और दो सल आइए है एक इधर से और एक उल्टी साइट से और 4 साइट में ये पूरी हो जाती है तो दो स्लρώएम में सादा सादा बना लेती हूँ इसी तरह से फिर मैं आपको दिखाती यह देखो दो सलाई हमने फिर से निकाल ली है यह यह डिजाइन बहुत सुंदर लगती है चोटी चोटी डिजाइन बनके आती है तो यह बहुत सुंदर लाइनों में बनती है एक लाइन हम पिंकी बनाएंगे एक इसकी बनाएंगे अब देखें अब इस पे जो सब फिर से जिस पर हमने ने पहले डिजाइन बनाई थी उस पर नहीं बनाना उस वाले फिंदे को सिलिप करना है और जो सिलिप किया हुआ फिंदा है उस पर हम डिजाइन बनाएंगे यह देखें तो इसी तरह से ये डिजाइन का पैटन बनता जाएगा ये बहुत तीजी तरीके से मैं बता रही हूँ और बहुत जली बनने वाली है एक फिंदे से तीन फिंदे बनाना होते हैं एक फिंदे को हम सिलिप करते जाते हैं इसी तरह से डिजाइन को आंगे बढ़ाते जाते हैं, तो मैं कर लेती हूँ, ये मुड़ों तक बना लेती हूँ, फिर मैं आपको आंगे का बताती हूँ, ये देखो, मैंने बना लिया है, बस इतना ही बनाना है, इतनी डिजाइन डालनी, एक, दो, तें, चार, पांच, तो आप यहां से हमें उतार देना है, दो काईक करते हूए, थोड़ा सा हम लूज उतारेंगे, इस तरीके से, ये देखो, मैंने उतार लिया है, आप आंगे देखो, सिंगल बूल से, इस तरह से, हमें फिन्दे, डाल लेंगे हूए, तो फिन्दे डाल लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ, मैंने अठारे फिन्दे यहां पर डाले हूए हूए, अब 18 फिन्दे पर हम इसको बनाएंगे, तो दो सलाई़ी, इस तरह से, हम सीदगे बून लेंगे, कर दो तरह से तरह से उल्टी तरफ से उल्टा उल्टा इस तरह से बनेंगी कि जाएंगी जिस तरह से हमने ब्लाउज में डिजाइन डाली है उसी तरह से एक फिंदे से तीन फिंद में एक फिंदे को सिलिप करते जाएंगे और चार सलाइन में ये डिजाइन बनके तैयार हो जाती है पूरी रहए इसी तरह से मैं कर लेती हूं फैर आपको दिखाते हूं आप देखो जो तीन करें जो तीन पिंदे बनाए हुए damit स mee और शिलिप किऊ हुआ फिनदा हम सिलिप कर लेंगे। 7 Star सिल परेट लेंगे। पूरी रों में हमें इसी तरीके से बना लेना है। इस तरीके से आप देखें, अब हम हम कलर चेंज कर लेंगे। ये डिजाइन पूरी बन के तयार हो गई है। अब दो सलाई हम पिंक कलर से निकालेंगे इसी तरह से इसी तरह से लाइने बनती जाएंगी एक पिंक की लाइन बनाएंगे एक ग्रीन की इसी तरह से बनाएंगी तो मैं आठ लाइने बनाऊंगी फिर मैं आपको दिखाती हूं